नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आइए दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रमेय दो की, जो कहता है, n विभिन्न वस्तुओं में से एक समय में आर वस्तुओं को लेकर बने क्रमचयों की संख्या, जबकि वस्तुओं की पुनरावृत्ति की अनुमति हो, n की घात आर होती है। यानी कि यदि आपको n विभिन्न वस्तुएँ दी जाएँ और उनमें से एक समय में हमें आर वस्तुएँ ही लेनी है। अब मान लीजिए ये आर रिक्त स्थान है। अब क्योंकि यहाँ पर कहा गया है कि वस्तुओं की पुनरावृत्ति की अनुमति है, इसका मतलब क्या है? यानी कि इस स्थान पर हम कितने प्रकार से वस्तुएँ रख सकते हैं? N विभिन्न प्रकार से, क्योंकि हमें n विभिन्न वस्तुएँ दी गई हैं। अब अगर हम बात करें इस स्थान की, तो यहाँ पर आप ये कितने तरीकों से कर पाएँगे? तो क्योंकि इस बार पुनरावृत्ति की अनुमति है, तो अब हम फिर से ये n प्रकार से कर पाएँगे। इसी प्रकार से यहाँ पर भी n आ जाएगा, यहाँ पर भी n आ जाएगा, यहाँ पर भी n आ जाएगा। आप समझ पा रहे हैं ना यहाँ पर n क्यों आ रहा है? क्योंकि यहाँ पर पुनरावृत्ति की अनुमति है। और यहाँ पर क्रमचयों की कुल संख्या क्या हो जाएगी? हम इन सभी को आपस में इस प्रकार से गुणा कर देंगे। अब यहाँ पर हमने n को कितनी बार गुणा किया? जितने यहाँ पर रिक्त स्थान थे। और हमने कहा था ये r रिक्त स्थान है, यानी कि यहाँ पर n को हमने r बार लिखा, यानी कि ये हो जाएगा n की घात r। तो देखा आपने ये हमें कैसे मिला। तो आइए इस पर आधारित एक उदाहरण करते हैं। तो यहाँ पर दिया गया है नंबर शब्द के अक्षरों में से तीन अक्षरीय शब्दों की संख्या यदि पुनरावृत्ति की अनुमति है।
यानी कि यहाँ पर जो ये शब्द दिया गया है नंबर, इसमें जितने भी अक्षर हैं, इन अक्षरों की मदद से हमें तीन अक्षरीय शब्द बनाने हैं। ठीक है? यानी कि यहाँ पर यदि आप देखेंगे तो आपको छह विभिन्न प्रकार के अक्षर मिलेंगे। यानी कि इस केस में n का मान कितना हो जाएगा? छह। और आपको इन छह अक्षरों में से एक बार में कितने अक्षर लेने हैं? तीन। यानी कि r का मान हो जाएगा तीन। और हमने अभी देखा था कि यदि पुनरावृत्ति की अनुमति होती है, तब हम क्रमचयों की संख्या, यहाँ पर जो लिखा गया है तीन अक्षरीय शब्दों की संख्या, ये और कुछ नहीं परंतु क्रमचयों की संख्या ही है। तो ये किसके बराबर होता है? N की घात r के बराबर। और यहाँ पर n का मान छह है, r का मान तीन है, तो ये आ जाएगा छह गुणा छह गुणा छह, यानी कि 216। इसका मतलब है कि नंबर शब्द के जो अक्षर हैं इनकी मदद से हम 216 तीन अक्षरीय शब्द बना पाएंगे यदि पुनरावृत्ति की अनुमति है। ठीक है, अब मान लीजिए यहाँ पर कंडीशन चेंज हो जाए और कंडीशन में कह दिया जाए कि यदि पुनरावृत्ति की अनुमति नहीं है। ठीक है, और ध्यान रहे आपको अभी भी तीन अक्षरीय शब्द ही बनाने हैं, यानी कि इस केस में भी n का मान छह ही होगा व r का मान तीन होगा। इस केस में बदला क्या है? कंडीशन बदली है। इस केस में आप पुनरावृत्ति नहीं कर सकते हैं। तब आप क्रमचयों की संख्या यानी कि जो तीन अक्षरीय शब्द है इनकी संख्या कैसे ज्ञात करेंगे? तो इसके लिए आप एनपीआर जो सूत्र है इसको यहाँ पर लगाएंगे, क्योंकि ये हम तभी लगाते हैं जब पुनरावृत्ति की अनुमति नहीं होती है। और एनपीआर होता है n factorial upon n minus r factorial के बराबर। अब n का मान यहाँ पर छह है तो छह पी और r का मान तीन है, तो छह पी तीन और ये आ जाएगा छह फैक्टोरियल अपॉन छह माइनस तीन फैक्टोरियल, और ये क्या आ जाएगा? ये आ जाएगा छह फैक्टोरियल अपॉन तीन फैक्टोरियल के बराबर। अब यहाँ पर हम इस छह फैक्टोरियल को किस तरीके से लिख सकते हैं? हम यहाँ पर लिख सकते हैं छह गुणा पांच गुणा चार गुणा तीन फैक्टोरियल लिख सकते हैं। और यहाँ से हमें हासिल हुआ तीन फैक्टोरियल से तीन फैक्टोरियल का कटना, और ये क्या आ गया? छह पंजे तीस और तीस चको एक सौ बीस, यानी कि यहाँ पर छह पी तीन का मान एक सौ बीस आ गया। यानी कि यदि पुनरावृत्ति की अनुमति नहीं होगी तब हम एक सौ बीस तीन अक्षरीय शब्द यहाँ पर बना पाएंगे। क्या आपको इतना समझ में आया? तो यहाँ पर कंडीशन चेंज होने से होता क्या है, जो सूत्र हम लगा रहे हैं वो भी यहाँ पर बदल जाता है।
आइए इसी तरीके से एक और उदाहरण यहाँ पर करते हैं और ये कहता है, रोज शब्द के अक्षरों में से चार अक्षरीय शब्दों की संख्या हमें ज्ञात करनी है। देखिए, चार अक्षरीय शब्दों को ही यहाँ पर क्रमचय कहा जाएगा। ठीक है? तो पहली कंडीशन है, यदि पुनरावृत्ति की अनुमति है, यानी कि यहाँ पर सबसे पहले हम देखेंगे n क्या है। तो n होता है कि हमें कितने विभिन्न प्रकार की वस्तुएँ दी गई हैं। तो यदि आप देखेंगे रोज शब्द में हमें चार विभिन्न प्रकार के अक्षर मिल रहे हैं, यानी कि n का मान यहाँ पर चार हो जाएगा। और r का मान क्या होगा? हमें एक बार में कितने अक्षर लेने हैं? चार अक्षर ही लेने हैं, क्योंकि हमें यहाँ पर चार अक्षरीय शब्द ही बनाना है तो r का मान भी यहाँ पर चार हो जाएगा। अब यहाँ पर हम कुल क्रमचयों की संख्या कैसे ज्ञात करेंगे? N की घात r से, और n की घात r हो जाएगा चार की घात चार, यानी कि चार गुणा चार गुणा चार गुणा चार, जो कि क्या आ जाएगा? सोलह गुणा सोलह, और ये आ जाएगा दो सौ छप्पन के बराबर। आइए बात करते हैं दूसरी कंडीशन की, जहाँ पर कहा गया है कि पुनरावृत्ति की अनुमति नहीं है। तो देखिए, सबसे पहले तो यहाँ पर n का मान चार तथा r का मान भी चार ही होगा। अब क्योंकि यहाँ पर कहा गया है कि पुनरावृत्ति की अनुमति नहीं है, यानी कि इस केस में हम क्रमचयों की संख्या कैसे ज्ञात करेंगे? NPR से, जो कि क्या होता है n factorial upon n minus r का फैक्टोरियल, और ये हो जाएगा चार पी चार, क्योंकि n तथा r यहाँ पर चार हैं, और ये आ जाएगा चार फैक्टोरियल अपॉन चार माइनस चार का फैक्टोरियल, और यहाँ पर चार माइनस चार हो जाएगा जीरो, और जीरो फैक्टोरियल का मान होता है एक, यानी कि यहाँ पर आ जाएगा चार फैक्टोरियल, और चार फैक्टोरियल यानी कि चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक, किसके बराबर आ जाएगा ये? चौबीस के बराबर। यानी कि यदि पुनरावृत्ति की अनुमति नहीं है तब हमें क्रमचयों की संख्या 24 मिलेगी। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आप ये समझ गए होंगे कि पुनरावृत्ति की अनुमति होने और ना होने से क्रमचयों की संख्या पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो चलिए अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।